जय माँ काली मित्रों, आपका मेरे चैनल माँ काली माँ दुर्गा शक्ति संवाद में स्वागत है। मित्रों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कीजिए जिससे मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। मित्रों, आज का जो विषय है वो विषय बहुत ही आ, कहते हैं पूछा जाने वाला विषय है। बहुत बार मुझसे मेरे सब्सक्राइबर पूछते हैं, क्या माता काली और माँ दुर्गा एक साथ एक ही शरीर में आ सकती हैं या नहीं? यानी माँ काली माँ दुर्गा की सवारी क्या एक ही शरीर में एक ही व्यक्ति को आ सकती है? तो क्या ऐसा संभव है? देखिए मित्रों, सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि जब एक बार सवारी आती है किसी के शरीर में, तो जब एक बार ऊर्जा आना प्रारंभ हो जाती है, तो जब ऊर्जा आती है तो ऊर्जा आते समय इसका अर्थ ये है कि आपका शरीर इस प्रकार का हो चुका है कि उसमें कोई भी ऊर्जा प्रवेश कर सकती है। अगर आपकी इष्ट देव की जो ऊर्जा होती है, जिसकी भी आप पूजा करते हैं, कोई भी आपके इष्ट देव हो सकते हैं या कुल देवी कुल देवता भी हो सकते हैं, आपके पितृ भी हो सकते हैं, स्थानीय देवता भी आते हैं लोगों के शरीर में, तो कोई भी अगर एक बार देवता आपके शरीर में प्रवेश कर चुके हैं तो वो वाकई में ये एक बहुत बड़ी अद्भुत बात है कि एक देवता शरीर में प्रवेश करते हैं। अगर प्रवेश कर चुके हैं तो फिर कोई अन्य देवता आराम से आपके शरीर में प्रवेश कर सकते हैं, फिर चाहे वो कोई भी क्यों ना हो। और कुछ ही लोग ये कहते हैं कि जैसे माँ काली आती हैं तो माँ काली प्रचंड शक्ति हैं और माँ दुर्गा सौम्य शक्ति हैं, तो दोनों एक साथ कैसे आ सकती हैं? या फिर ये भी लोग कहते हैं कि हम केवल माँ काली की पूजा करते हैं लेकिन फिर भी हमारे शरीर में माँ दुर्गा आती है। देखिए, माँ दुर्गा का आना अलग बात है, माँ काली का आना अलग बात है। दोनों का स्वभाव पूर्णतः भिन्न है, भोग भी दोनों के भिन्न हैं। एक प्रचंड शक्ति है जो संहारणी शक्ति है माँ काली, और एक है माँ दुर्गा जो सौम्य शक्ति है, लेकिन कहीं ना कहीं वो भी दुर्गम पीड़ाओं को नाश करने वाली हो जाती है, महिषासुर मर्दिनी हो जाती हैं। तो ऐसी परिस्थिति में माँ दुर्गा माँ काली इसलिए आपके शरीर में आती हैं कि एक कारण तो ये भी होता है कि आपका जो कोई प्रारब्ध होता है, कुछ व्यक्तियों का प्रारब्ध यानी पूर्व जन्म का ऐसा कुछ वो होता है कि आपके पूर्व जन्म में आपने कुछ ऐसे कर्म किए हों या आपने पूजा की हो माँ दुर्गा की, लेकिन इस जन्म में आकर के आप शक्ति उपासक तो बने लेकिन आपने माँ काली की पूजा की, लेकिन जो आपकी पूर्व जन्म में माँ दुर्गा की शक्ति आपके साथ थी, यानी जो चीज़ आपकी आत्मा के साथ जुड़ी थी, क्योंकि आप सभी जानते हैं केवल शरीर मरता है, आत्मा कभी नहीं मरती, आत्मा दोबारा जन्म ले लेती है लेकिन वो चोला बदलती है। तो वही आत्मा के अंदर आपकी वही ऊर्जा थी माँ दुर्गा की, तो वही ऊर्जा जब आपने दूसरा चोला धारण किया तो वही ऊर्जा आपके साथ आई, लेकिन वो तब तक नहीं प्रवेश नहीं कर पाई जब तक आपका शरीर इस लायक नहीं हुआ, यानी आपके शरीर पर कोई सवारी नहीं आई। लेकिन जैसे ही सवारी आपके शरीर पर आई वैसे ही माँ दुर्गा भी आपके शरीर में प्रकट हो गई।
क्योंकि वो आपके पूर्व जन्म से चली आ रही थी। और माँ काली माँ दुर्गा एक साथ शरीर में आ सकती हैं क्योंकि दोनों ही शक्ति का स्वरूप है। माँ जगदम्बिका माँ दुर्गा शक्ति का स्वरूप है, माँ काली भी शक्ति का स्वरूप है, लेकिन दोनों अलग हैं। ये बात अलग है कि आप कुछ लोग ये परेशान हो जाते हैं, भेद नहीं कर पाते कि माँ दुर्गा में क्या भेद है, माँ काली में क्या भेद है। माँ काली प्रचंड शक्ति है, संहारणी शक्ति है, जो शत्रुओं के नाश के लिए अवतरित हुई थी। माँ दुर्गा ने जब क्रोध किया था, जब वो युद्ध कर रही थी, तो उस समय पर माँ ने जब क्रोध किया था तो उनके क्रोध से माँ काली प्रकट हुई थी, जिन्होंने पूरे राक्षसों का संहार करना प्रारंभ कर दिया था। तो इसलिए माँ काली को संहारणी शक्ति कहा जाता है और जबकि माँ दुर्गा को दुर्गम पीड़ाओं का नाश करने वाली शक्ति कहा जाता है। लेकिन दोनों में भिन्नता यही है कि दोनों के भोग अलग है, दोनों का स्वभाव अलग है। और माँ काली कहीं ना कहीं तामसिक रूप में चलती हैं। अधिकांशतः माँ काली की जो पूजा की जाती है वो तामसिक वस्तुओं के द्वारा ही की जाती है और तामसिक भोग माँ भगवती को दिए जाते हैं। लेकिन माँ दुर्गा को कभी भी तामसिक भोग नहीं लगाया जाता। और जो माँ काली हैं, माँ काली काली हैं, महाकाली हैं, हंसा काली हैं और कंकाल काली हैं, लेकिन माँ दुर्गा माँ जगदम्बिका हैं और माँ चामुंडा हैं। लोग कहते हैं कि चामुंडा कौन है, हमें चामुंडा का नहीं पता कि माँ चामुंडा कौन है। चामुंडा की जो शक्ति है वो चंडमुंड का विनाश करने वाली है। जिसने चंडमुंड का विनाश किया महाकाली ने, तो बाद में वो जाकर के चामुंडा कहलाई। तो चामुंडा शक्ति भी महाकाली ही है। तो ये शक्तियाँ हैं। साथ ही जो शमशान में निवास करती हैं माँ काली हैं, क्योंकि माँ का जो निवास स्थान है वो शमशान है। माँ दुर्गा रहती हैं अपने भवन में निवास करती हैं, वो शमशान में निवास नहीं करती। लेकिन माँ दुर्गा कहीं ना कहीं जब अपना अवतार ग्रहण करती हैं माँ काली के रूप में, तो वो शमशानी दुर्गा बन जाती हैं। ये कहना है अघोर पंथ का, यानी कोलाचार्य जो कोल पंथ चलता है उनका अलग कहना है। जो सामान्य व्यक्ति हैं, वैष्णव लोग हैं, उनकी अपनी अलग विचारधारा होती है। जो कोलाचार्य होते हैं उनकी अपनी अलग विचारधारा होती है। जो अघोरी होते हैं उनकी अलग विचारधारा होती है। तो सबकी अपनी अलग अलग विचारधारा होती है, सब अलग अलग रूप से पूजा करते हैं, सबकी पूजा पद्धति में अंतर होता है। लेकिन आप जो गृहस्थ व्यक्ति हैं, सामान्य व्यक्ति हैं, तो ऐसे व्यक्तियों को केवल माँ को वैष्णव रूप में ही पूजना चाहिए। माँ दुर्गा को आप जितना सात्विक माँ भगवती को भोग देंगे आपके लिए उतना ही उत्तम होगा। अगर आप शमशानी रूप में जाते हैं, यानी आप माँ काली को तामसिक रूप से अगर आप मनाना चाहते हैं, तो आपको बहुत सारी चीज़ें हैं जो करनी पड़ेंगी। और माँ काली जब एक बार भोग पर आ जाती हैं तो फिर उन्हें अपना भोग चाहिए ही होता है, वो किसी भी प्रकार से रुकती नहीं है। तो आपको ये बात ध्यान में रखनी है। और माँ काली अगर आपके शरीर में आती हैं तो माँ काली जो आपसे मांगती हैं, जैसे कि आपके घर में जो भी आपका तरीका होता है पूजा करने का, माँ काली उसी प्रकार से आपके साथ चलती हैं। अगर आप तामसिक रूप से कोई भी अपने घर में तामसिक चीज़ों का पान करते हैं तो माँ काली तामसिक रूप से ही चलती है आपके साथ में।
फिर उनको शराब भी चाहिए होती है। लेकिन अगर आप सात्विक रूप से पूजा करते हैं, यानी कि अगर आप माँ, कहते हैं किसी भी प्रकार का मांस मदिरा का सेवन नहीं करते हैं, शराब आदि का सेवन नहीं करते हैं तो माँ काली को आप जायफल का, पताशों का, लौंग का, अनार का, पेड़ों का और मीठे पान का, इन चीज़ों का आप भोग लगा करके भी माँ काली को प्रसन्न कर सकते हैं। लेकिन मैं यही कहूँगी, आप सभी सामान्य व्यक्ति हैं तो इसी प्रकार से माँ काली को चलाएँ। और माँ काली जब माँ दुर्गा और माँ काली दोनों आती हैं तो दोनों के आने में एक ये विशेषता होती है कि जब माँ काली माँ दुर्गा दोनों आने लगती हैं शरीर में तो उस समय पर माँ काली सबसे पहले आती हैं, यानी माँ काली माँ दुर्गा से पहले नंबर लेती हैं, माँ काली ही पहले प्रकट होती है, माँ दुर्गा को तो बहुत कम ही आने देती हैं। क्योंकि मेरे साथ भी ऐसा ही होता है, जब भी मैं बुलाती हूँ अपनी हाजिरी तो माँ काली ही प्रकट होती हैं। माँ दुर्गा को तो आए वाए कई बार ऐसा भी होता है, कई कई महीने हो जाते हैं जो माँ दुर्गा नहीं आ पाती, क्योंकि माँ काली उनको आने ही नहीं देती, पहला वो अपना ही नंबर रखती हैं, क्योंकि माँ काली की यही विशेषता है, वो सबसे पहले स्वयं को आगे रखती हैं, बाकी को बाद में रखती हैं, जबकि माँ काली दूसरी शक्ति है आ, मतलब सेकेंडरी शक्ति आप कह सकते हैं। माँ दुर्गा से ही माँ काली का जन्म हुआ है, यानी दूसरे नंबर पर माँ काली प्रकट हुई हैं, पहले माँ दुर्गा ही हुई है, माँ जगदम्बिका, लेकिन फिर भी वो पहला स्थान अपना ही रखती हैं, तो माँ काली ही पहले प्रकट होती हैं। तो इसमें आपको घबराने वाली कोई बात नहीं है, ये ये कोई असामान्य बात नहीं है कि माँ काली माँ दुर्गा आपके शरीर में एक साथ आ रही हैं। अगर माँ दुर्गा माँ काली आती हैं तो आप दोनों से बात कर सकते हैं, दोनों से पूछा भी ले सकते हैं, और जो माँ काली मांगती हैं आप उन्हें वैसा भोग दें। लेकिन अगर आप उनको तामसिक भोग पर बिल्कुल नहीं चलाना चाहते हैं तो माँ आपसे, माँ से आप प्रार्थना करें। बिल्कुल भी आपको इसमें घबराने की बात नहीं है। कुछ लोग घबरा जाते हैं कि माँ काली अब तामसिक भोग मांग रही हैं, हम नहीं दे सकते तो हम क्या करें, तो इसमें घबराने वाली बात नहीं होती। माँ से प्रार्थना करनी होती है, निवेदन करना होता है। माँ काली तो केवल एक लौंग के जोड़े पर भी प्रसन्न हो जाती हैं, जिसका जितना सामर्थ्य होता है उतनी माँ महारानी वो स्वीकार करती है। मेरी महारानी जो रूखा सूखा उसको दिया जाता है, लेकिन भाव के साथ में आपको ये ध्यान रखना है कि कोई भी भोग देने से पहले आपका भाव उसमें बहुत ज़रूरी है। और दूसरी बात ये नहीं होना चाहिए कि आपके घर में धन धान्य भरा पड़ा है उसके बाद में भी आप महारानी को ना दें, क्योंकि ईश्वर की नज़र में कोई भी पर्दा नहीं होता। तो आप जो भी भोग दें अपनी सामर्थ्य के अनुसार दें, अगर आपका सामर्थ्य है तो दें और नहीं सामर्थ्य है तो ना दें। लेकिन जो माँ दुर्गा का भोग होता है, माँ दुर्गा का भोग होता है हलवा और चने का, तो माँ को हलवा, चने, नारियल आदि का आप भोग दें, मिठाई का भोग दे सकते हैं, माँ को कोई भी मिठाई आप लगा सकते हैं। लेकिन माँ दुर्गा माँ काली के आने से आपको किसी भी प्रकार से विचलित नहीं होना चाहिए। कहीं ना कहीं आपको ये सोचना चाहिए कि कहीं ना कहीं हमारा ये सौभाग्य है कि दोनों प्रचंड शक्तियाँ हमारे पास आती हैं, वो किसी भी प्रकार से आएँ।
इससे आपको कोई लेना देना नहीं है। आप अगर वो आती हैं तो आपको उनका पूरा पूरा सम्मान करना है, उनसे आशीर्वाद प्राप्त करना है और उनकी जितनी आप सेवा कर सकते हैं। देखिए, अगर किसी को भी सवारी आती है तो सबसे पहला जो उसका धर्म होता है वो सेवा का होता है। आप इधर उधर ना भागें, सबसे पहले उनकी सेवा करें, जितनी सेवा कर सकते हैं। आप ये ना सोचें हाँ अब हमें गद्दी लगानी है, हमें दरबार लगाना है, हमें जन कल्याण करना है, ये आपकी सोच नहीं है, ये महारानी की सोच है। महारानी जिससे चाहेंगी जन कल्याण कराएंगी और जिससे नहीं चाहेंगी नहीं कराएंगी। कोई कितने भी हाथ पैर मार ले कि मुझे जन कल्याण करना है, अगर महारानी नहीं चाहती तो उसको कहीं भी कोई रास्ता नहीं मिलता है। और जिनसे जन कल्याण करना कराना होता है माँ को, उनको घर बैठे ही सारे रास्ते उनके खुलते चले जाते हैं। तो ये बात होती है। तो दोनों ही शक्तियों का आप पूरा सम्मान करें, पूरा आदर करें, दोनों को ही भोग प्रसाद देकर प्रसन्न करें। तो मित्रों, ये तो थी जानकारी, छोटी जानकारी थी, आशा करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। माँ भगवती से यही प्रार्थना करती हूँ कि वो आपके भंडारे भरती रहे, आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करती रहे। आपसे फिर मिलूंगी अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाल।